नमस्कार दोस्तों, YouTube channel पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की video में हम Mechanical Seal के ऊपर जो इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनको कवर करेंगे। तो मैकेनिकल फिटर के लिए ये video बहुत ही इंफॉर्मेटिव है। तो video अगर आपको अच्छी लगे तो video को लाइक जरूर कर दें। 200 लाइक का टारगेट है इस video का। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, what is the function of Mechanical Seal in centrifugal pump? Centrifugal pump में Mechanical Seal का क्या फंक्शन होता है? तो दोस्तों यहां पे आपने इसका आंसर देना है, Mechanical Seal prevent the fluid leakage from the pump to external environment. Mechanical seal क्या काम करती है? पंप की जो केसिंग में फ्लूइड होता है उसको बाहर लीक होने से रोकने का काम करती है। तो दोस्तों वो फ्लूइड आपका कॉस्टली भी हो सकता है या फिर कोई एसिड भी हो सकता है, कोई केमिकल भी हो सकता है जो एनवायरनमेंट को बाहर गंदा कर सकता है। तो इसी कारण से Mechanical Seal का यूज किया जाता है ताकि वो पंप के अंदर जो लिक्विड है उसको बाहर लीक होने से रोक सके। Question number two, which part of Mechanical Seal is rotate with shaft? दोस्तों यहां पे क्वेश्चन है कि Mechanical Seal का कौन सा पार्ट पंप की शाफ्ट के साथ में रोटेट करता है। तो दोस्तों यहां पे आपने इसका आंसर देना है, Mechanical Seal के दो मेन पार्ट हैं, एक तो है रोटरी पार्ट और दूसरा है स्टेशनरी पार्ट। स्टेशनरी पार्ट जो होता है वो स्टफिंग बॉक्स में फिक्स किया जाता है, यानी ये फिक्स्ड पार्ट है, और जो रोटरी पार्ट है वो शाफ्ट के ऊपर लगाया जाता है जो शाफ्ट के साथ ही रोटेट करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा rotary part. Question number three, which face material is best for lime slurry liquid? दोस्तों यहां पे क्वेश्चन है कि अगर Mechanical Seal किसी स्लरी लिक्विड में लगाना हो, यानी जहां पे उस मटेरियल में अब्रेसिव पार्टिकल हैं, तो वहां पे Mechanical Seal के कौन से फेस कॉम्बिनेशन मटेरियल का यूज किया जाता है। तो दोस्तों इसका आंसर आपने देना है टीसी वर्सेस टीसी। टीसी की फुल फॉर्म है टंगस्टन कार्बाइड, यानी अगर आपको Mechanical Seal किसी स्लरी लिक्विड यानी ऐसे लिक्विड में लगानी है जिसमें अब्रेसिव पार्टिकल है, तो वहां पे TC versus TC best combination माना जाता है Mechanical Seal के फेसेस का। Question number four, what is reason behind Mechanicalsealfailure? Mechanicalseal fail होने के क्या क्या कारण हो सकते हैं? दोस्तों ये भी काफी बार इंटरव्यू में पूछा जाता है क्वेश्चन, तो इसका आंसर आपने देना है। दोस्तों सबसे पहला आपने रीजन देना है ड्राई रनिंग। अगर Mechanical Seal या फिर हमारा पंप ड्राई रनिंग करता है तो धीरे धीरे क्या होता है, Mechanical Seal हीट हो जाती है, जिसके कारण Mechanical Seal के फेस और उसके ओरिंग डैमेज हो जाते हैं। दूसरा रीजन है दोस्तों वाइब्रेशन इन पंप। वाइब्रेशन अगर पंप में है तो भी Mechanical Seal फेल हो जाती है। वाइब्रेशन किस कारण से हो सकती है?
दोस्तों अगर पंप में मिसअलाइनमेंट है तो वो भी वाइब्रेशन का कोज है। बियरिंग अगर प्रॉपर फिट नहीं है वो भी वाइब्रेशन का कारण है। शाफ्ट अगर पंप की बेंड है या फिर इंपेलर अनबैलेंस है तो उसके कारण भी वाइब्रेशन क्रिएट होती है। तो वाइब्रेशन भी एक कोज है Mechanical Seal फेल होने का। तीसरा कारण आप दे सकते हैं एक्सियल प्ले इन बियरिंग। दोस्तों अगर पंप के बियरिंग में एक्सियल प्ले ज्यादा है तो शाफ्ट को आगे पीछे मूव होने के चांसेस रहते हैं। तो अगर आपकी शाफ्ट आगे पीछे मूव करेगी तो उसमें क्या होगा, जो Mechanical Seal के फेसेस हैं उसमें गैप बन जाएगा और वहां से आपका फ्लूइड लीक करेगा। Question number four, which is known as secondary seal in mechanical seal. Mechanical seal में दोस्तों सेकेंडरी सील किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर आपने देना है ओ-रिंग। दोस्तों Mechanical Seal में जो ओ-रिंग लगे होते हैं उनको सेकेंडरी सील भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपने comment करके बताना है, which part of the mechanical seal locked by grub screw. Grub screw के साथ Mechanical Seal का कौन सा पार्ट लॉक किया जाता है? तो अगर आपको आंसर पता है तो नीचे comment करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी है तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.